हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आपके सामने खड़ी हुई है brand new Yamaha R one five version four का नया ब्लू कलर। जी दोस्तों, ये नया ब्लू कलर है, कंपनी ने अभी से कुछ दिन पहले इंडियन मार्केट में लॉन्च किया है। दोस्तों आज के इस वीडियो में इस बाइक के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, मैं आपको डिटेल्स में सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब जाहिर सी बात है दोस्तों, अगर कोई भी चीज़ खरीदने वाले हैं, खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि भाई हमारे पास पैसा कितना है। दोस्तों R one five version four ex showroom price आती है racing blue colour one lakh eighty seven thousand, एक लाख सत्तासी हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये बाइक एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। ध्यान रखिए दोस्तों, जो V four racing blue colour है दोस्तों, ये टॉप मॉडल है जी, अपनी सीरीज की ये टॉप मॉडल है कि आपको जो है मतलब इसमें सारे फीचर मिलेंगे, इसमें किक शिफ्टर भी आता है और इसमें आपको traction control, Bluetooth Bluetooth connectivity, सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इसका जो प्राइस है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। बाकी बाकी दोस्तों आप कलर देख ही रहे हैं, नया कलर है, ब्लू कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और कलर की जो क्वालिटी है आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के रिव्यू में। सबसे पहले दोस्तों आ जाते हैं इस बाइक के फ्रंट में। जैसे दोस्तों आप फ्रंट में आएंगे एक चीज़ देखेंगे, इसमें दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले एलईडी जो डीआरएल लाइट है आपको इस बाइक पे देखने को मिलती है। जी हाँ, दो एलईडी डीआरएल लाइट है इस बाइक में, जो कि बहुत ही अच्छी आपको बाइक में देखने को मिल जाती है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के मेन लाइट के बारे में, तो मेन लाइट में इस बाइक में आपको सिंगल एलईडी जो प्रोजेक्टर लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगी। नो डाउट इसकी जो सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर लाइट है भाई बहुत ही बेहतरीन है। इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी दोस्तों वो भी आपको इस बाइक की बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। I don't think आपको कोई भी एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाई लाइट यहाँ पे लगाने की जरूरत है। जो टर्न सिंगल लैप है वो आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिल जाता है। बात कर ले इस बाइक के फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको थर्टी थ्री एम एम के यूएसडी यानी कि अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलेंगे। सस्पेंशन की जो क्वालिटी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। बाइक की जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। बात करें इस बाइक के फ्रंट टायर साइज के बारे में, तो फ्रंट में इस बाइक में आपको हंड्रेड एटी सौ अस्सी के आसपास के टायर साइज आपको फ्रंट में मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस करते हैं। बात करें ब्रेकिंग के बारे में दोस्तों, ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है। जी हाँ, एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आता है और एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम होने की वजह से हमारी बाइक की जो ब्रेकिंग पावर है उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट आता है, काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग वो कर पाती है। तो ये आपको एडवांटेज बाइक में मिलेगा। और अगर बात करूँ प्लेट साइज के बारे में, तो फ्रंट में three three sorry two eighty two दो सौ बयासी एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। तो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट ब्रेकिंग। चलिए अब चलते हैं इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन की तरफ।
सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन इंजन टाइप के बारे में। दोस्तों इंजन टाइप में ये बाइक आपको बता दूं वन डबल फाइव सीसी का liquid cool four stroke S O S single cylinder जो इंजन है आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। बाइक में आपको जो पावर एंड टॉर्क है वो भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। ठीक, ये बाइक मैक्सिमम पावर में 18.4 के आसपास का पीएस पावर जनरेट करती है एंड मैक्सिमम टॉर्क में इसमें आपको 14.2 के आसपास का जो न्यूटन टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि दोस्तों इस बाइक में आपको पावर एंड जो टॉर्क है वो बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। बट दोस्तों इसमें आपको एक वीवीए टेक्नोलॉजी मिलती है जिसे हम कहते हैं वेरिएबल वॉल्यूम इक्वेशन। इस टेक्नोलॉजी की वजह से बाइक की परफॉर्मेंस में ना चार चांद लग जाते हैं। एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट आपको बाइक में मिलेगा। बाकी दोस्तों लिक्विड कूल इंजन है, छह गियर के साथ में आती है, इसमें आपको स्लीपर क्लच भी मिलता है। प्लस दोस्तों इस बाइक में आपको जो किक शिफ्टर है वो भी आपको इस बाइक में मिल जाता है। बोर साइज 58 mm है, स्ट्रोक साइज 57.7, 58.7 mm के आसपास का मिलेगा। ये था इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। बात कर लें इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों ये बाइक मिनिमम आपको लगभग 40 40 के आसपास का माइलेज इजीली ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग 10 सेकंड के आसपास के लगते हैं। बाइक की जो टॉप स्पीड है दोस्तों वो आपको लगभग देखने को मिलती है 150 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको इस बाइक की मिल जाती है। चलिए अब आते हैं इस बाइक के रियर प्रोफाइल में। दोस्तों टेल लाइट में इस बाइक में आपको एलईडी जो टेल लाइट है वो आपको बाइक में मिलेगी। रियर में इस बाइक में आपको 140 70 के टायर साइज मिलते हैं। रियर में आपको बाइक में 220 mm की डिस्क प्लेट मिलती है। रियर का आप एग्जॉस्ट देख पा रहे हैं वो भी आपको बाइक में बहुत अच्छा मिलेगा। प्लस रियर में आपको बाइक में जो मोनोशॉक सस्पेंशन है वो आपको इस बाइक में मिल जाता है। चलिए बात कर लेते हैं अब इस बाइक के स्पीडोमीटर के बारे में। दोस्तों स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे। जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ऑडोमीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, सर्विस रिमाइंडर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है, सर्विस रिमाइंडर है, साइड स्टैंड इंडिकेटर है, ट्रैक्शन कंट्रोल है। इवन आपको बाइक में बीटी यानी कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। सो ये दोस्तों इस बाइक का complete speedometer plus engine specification. बात करें इस बाइक के डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। इस बाइक की ओवरऑल लेंथ है one double nine zero M M की, ओवरऑल विड्थ है सेवन ट्वेंटी फाइव एम एम की, ओवरऑल हाइट है double one three five M M की। इसका ग्राउंड क्लियरेंस है वन सेवेंटी एम एम का, सी रेड है इसकी आठ सौ पंद्रह एम एम की, व्हील बेस है तेरह सौ पच्चीस एम एम का, कर्व वेट है वन फोर्टी वन के जी का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको ग्यारह लीटर के आसपास की देखने को मिल जाती है। सो ये तो दोस्तों brand new Yamaha R N पे वी फोर का complete specification review, blue colour का, नई ब्लू का। अब आप कमेंट करके जरूर बता रहे दोस्तों आपको ये बाइक कैसी लगती है। सो उम्मीद करता हूँ एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।